RAEBARELI SAMACHAR Chainal आज की बड़ी खबर, आज की बड़ी खबर। सुहागिनों ने पूजन करके किया अपने चांद का दीदार, महिलाओं ने सुनी करवा चौथ की व्रत कथा। raebareli करवा चौथ पर गुरुवार को सुहागिनों ने करवा चौथ का निर्जला व्रत रखा और अपने पति के दीर्घायु होने तथा सुखी गृहस्थ जीवन का आशीर्वाद मांगा। पूजन के बाद उन्होंने अपने पतियों का दर्शन किया। घरों की छतों और आंगन में रंगोली बनाई गई। रात में चांद के उदय होते ही छतों और आंगन में महिलाओं ने चंद्रदेव का पूजन किया और उन्हें अर्घ्य समर्पित किया। विधि विधान से पूजन के बाद पतियों ने उन्हें जल पिलाया और उनका व्रत तोड़वाया। सुहागिनों ने घर के बड़े बुजुर्गों के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लिया। मान्यता है कि करवा चौथ का व्रत रखने से अखंड सौभाग्य का वरदान मिलता है। वहीं दोपहर में महिलाओं ने सामूहिक रूप से करवा चौथ व्रत की कथा भी सुनी। उधर करवा चौथ पर शहर के बाजार में बहुत भीड़ भाड़ रही। बड़ी संख्या में महिलाएं अपने बच्चों और पतियों के साथ बाजार में खरीदारी करने के लिए आई थीं। शहर में सुपरमार्केट, घंटाघर, रामकृपाल तिराहा, रेलवे स्टेशन रोड, सब्जी मंडी, मालखाना, कैपरगंज, विशंभर मार्केट में बहुत भीड़ रही। रामकृपाल तिराहे पर तो शाम को जाम की स्थिति रही। यही हाल सब्जी मंडी और विशंभर मार्केट वाली गली का भी रहा। घंटाघर चौराहे पर भी जाम लगता रहा। हालांकि वहां मौजूद पुलिसकर्मी बराबर यातायात को सुगम बनाने के लिए मेहनत करते नजर आए। कई साल के बाद बाजार में ठीक ठाक भीड़ नजर आई। लंबी रही चांद के निकलने की घड़ियां, कराया इंतजार। श्रृंगार करके महिलाएं शाम से ही आसमान की ओर निहारती रहीं कि चंद्रदेव कब निकलेंगे। आज चंद्रदेव ने उदय होने में सुहागिनों को काफी प्रतीक्षा कराई। घर के बच्चे भी आसमान की गतिविधियों पर नजर रखे थे और पल पल की खबर अपनी माताओं को देते रहे। जैसे चांद निकलने से पहले उनकी आभा दिखी, बच्चे चिल्ला उठे, मम्मी चांद निकल रहा है, आइए। साल में एक बार करवा चौथ का त्योहार आता है। पिछले 21 वर्षों से करवा चौथ का व्रत कर रही हूँ। अपने सुहाग की सलामती और सुख समृद्धि की कामना से यह व्रत करती हूँ। मेहंदी में स्पेशल करवा बनवा रही हैं। बताया कि वो बीते 4 साल से करवा चौथ का व्रत कर रही हैं। यह व्रत रखकर उन्हें बहुत संतुष्टि और खुशी मिलती है। घर में सुख शांति का वास होता है। पति की लंबी आयु के लिए व्रत होता है। सभी सुहागिनें व्रत रख रही हैं। मैं 25 वर्षों से व्रत रखती हूँ। यह व्रत सभी सुहागिनों को रखना चाहिए। यह हमारी भारतीय परंपरा है, जिसे हमें सदैव जीवंत रखना है। करवा चौथ पर मेहंदी लगवाई है। पिछले 6 साल से व्रत रहती हूँ। गर सुहाग की सलामती के लिए हम महिलाएं इस व्रत को करती हैं। करवा चौथ का व्रत और पूजन से घर में सुख शांति और संपन्नता आती है। रोली श्रीवास्तव, निकट सीएमओ ऑफिस फोटो। RAEBARELI SAMACHAR Chainal को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर कमेंट करें।
RAEBARELI SAMACHAR Chainal आज की बड़ी खबर, आज की बड़ी खबर। सुहागिनों ने पूजन करके किया अपने चांद का दीदार, महिलाओं ने सुनी करवा चौथ की व्रत कथा। रायबरेली करवा चौथ पर गुरुवार को सुहागिनों ने करवा चौथ का निर्जला व्रत रखा और अपने पति के दीर्घायु होने तथा सुखी गृहस्थ जीवन का आशीर्वाद मांगा। पूजन के बाद उन्होंने अपने पतियों का दर्शन किया। घरों की छतों और आंगन में रंगोली बनाई गई। रात में चांद के उदय होते ही छतों और आंगन में महिलाओं ने चंद्रदेव का पूजन किया और उन्हें अर्घ्य समर्पित किया। विधि विधान से पूजन के बाद पतियों ने उन्हें जल पिलाया और उनका व्रत तोड़वाया। सुहागिनों ने घर के बड़े बुजुर्गों के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लिया। मान्यता है कि करवा चौथ का व्रत रखने से अखंड सौभाग्य का वरदान मिलता है। वहीं दोपहर में महिलाओं ने सामूहिक रूप से करवा चौथ व्रत की कथा भी सुनी। उधर करवा चौथ पर शहर के बाजार में बहुत भीड़ भाड़ रही। बड़ी संख्या में महिलाएं अपने।
परिचय दीजिए, आज यहाँ क्या हो रहा है, किस चीज़ की पूजा हो रही है?
अ, मैं नैनम गुप्ता। आज आज यहाँ पे करवा चौथ की पूजा हो रही है और हम सबने सुबह से व्रत रखा हुआ है, निर्जला व्रत, और, और सारी सुबह से तैयारी चल रही है। अ, बस आज पूजा संपन्न होने जा रही है।
कौन कौन पूजा में बैठा हुआ है?
अ, मेरी तीन सासें हैं और जेठानी है, जो हम सब साथ में हमेशा ही पूजा करते हैं, इसलिए आज भी पूजा हो रही है।
कितने सालों से व्रत रह रही हैं आप?
ये मेरा सातवां साल है व्रत का, सात साल हो गए।
आप कितने सालों से व्रत रह रही हैं?
मेरा ते-, तेरह साल कंप्लीट हो गया है।
कौन कौन बैठा है पूजा में?
मेरे साथ में मेरी तीन सासें बैठी हुई हैं और मेरी देवरानी छोटी बैठी हुई है और हम सब साथ में हमेशा ऐसे ही पूजा करते हैं।
कौन सी पूजा आप कर रही हैं, कितने सालों से कर रही हैं?
मैं अपूर्वा कक्कड़। आज करवा चौथ की आ, का व्रत है, जहां हम तीनों देवरानी जेठानियों ने व्रत रखा है, जिसकी मैं छोटी सी कहानी बताना चाहती हूँ। सात भाइयों की एक बहन थी, वो बहुत ही लाडली थी अपने भाइयों की। तो करवा चौथ का व्रत पड़ा तो उसने भी व्रत रखा था अपनी भाभियों के साथ। तो जब उसके भाई जो है उसे बहुत प्यार करते थे, लेकिन उसको भूखा प्यासा देख नहीं पा रहे थे, तो उन्होंने जो है नकली चांद बना करके उसका दर्शन करवा दिया अपनी बहन को। तो जैसे ही उसने पहला ग्रास खाया खाने का, तो उसमें बाल निकल आया। दूसरा ग्रास खाया तो उसमें कंकड़ आ गया, और तीसरा ग्रास खाते ही उसके ससुराल से उसके पति के बीमार होने की खबर आ गई। तो वो दौड़ते हुए अपने ससुराल गई। तो जब वो अब विदा हो रही थी घर से, तो उसकी माँ ने कहा कि जो है जब भी कोई तुम्हें रास्ते में मिले तो उसके पैर छूना और उसे सदा सुहागन होने का आशीर्वाद लेना। अगर तुम्हें कोई ऐसा आशीर्वाद देता है तो उसकी अपने पल्लू की में गांठ लगा लेना और उसे कुछ पैसे दे देना। तो।